नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pawan mishra। PkHindiGyanBook वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही अच्छा न्यू स्टाइल Wapkiz website के लिए folder code, जो कि दोस्तों आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो दोस्तों अगर आप भी अपने Wapkiz website में एक new style folder code add करना चाहते हैं तो फिर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए, क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको वो कोड भी दूंगा और मैं बताऊंगा आपको कि कैसे अपने जो है रिक्वायरमेंट के अनुसार आप उस कोड को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस कोड के बारे में रिव्यू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि यह देखने में कैसा लगता है मेरे वेबसाइट पर। और दोस्तों इससे पहले जो मैंने एक वीडियो अपलोड किया था उसमें मैंने बताया था कि कैसे आप अपने Wapkiz website के लिए एक बहुत ही अच्छा new style latest update code जो कि ऑटो कलर चेंज होता रहता है, यहाँ पर देख सकते हैं, ये वाला आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाकर के उस वीडियो को देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जब मैं स्क्रॉल करता हूँ तो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो है folder code ऐड किया हुआ है न्यू, जो मैंने अभी अभी, तो ये वाला यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो अब चलिए मैं सबसे पहले आपको बता देता हूं कि कैसे आप इसे अपने मन मुताबिक कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों यहां पर देख सकते हैं मैंने एक फोल्डर आइकन जो इमेज लगाया हुआ है और यहां पर मैंने एक एरो का आइकन लगाया हुआ है। और दोस्तों यहाँ पर जो मैंने बैकग्राउंड का कलर रखा है वो अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार जो हमें अच्छा लगा है वही मैंने इसमें ऐड किया है। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई दूसरा कलर इसमें ऐड करें तो चलिए मैं बता देता हूं आपको कि कैसे आपको ऐड करना है। तो मैं यहाँ पर आइटम पर क्लिक कर लेता हूं दोस्तों। इसके बाद मैं उसी कोड को थोड़ा बहुत एडिट करके आपको दिखा देता हूं। जैसा कि आपने देखा है दोस्तों, मैंने वहां पर जो उसका बैकग्राउंड कलर है उसे थोड़ा हल्का रखा हुआ है। तो आपको भी अगर कोई चेंज करना है, दूसरा कलर रखना है तो उसे आपको हल्का कलर ही रखना है, कोई डार्क कलर नहीं लेना है। नहीं तो जो उस पर टेक्स्ट मैंने लिखा हुआ है, फोल्डर का नाम दिखाई दे रहा है, वो सही से दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ पर दोस्तों जब आप इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करेंगे तो यहाँ पर आपको ये देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मैं यहाँ पर थोड़ा आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये टेबल लिखा हुआ है टीडी और यहाँ पर आपको कलर ए बीजी कलर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप चाहें तो कोई कलर कोड भी डाल सकते हैं या फिर कोई नाम भी आपको पता है तो आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पर लाइम कर देता हूँ इस तरह से, और फिर मैं यहाँ पर एडिट पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मैं व्यू मोड पर क्लिक कर लेता हूं। फिर देखते हैं कि क्या इसका कलर चेंज हुआ है या नहीं। देखिए दोस्तों, मैंने इसका कलर जो है बैकग्राउंड का लाइम कर दिया है, तो कुछ इस तरह से यहाँ पर ये कलर जो है दिखाई दे रहा है। पर दोस्तों जो कलर मैंने ऑलरेडी इसमें ऐड किया हुआ है वो इससे अच्छा कलर है, आप चाहें तो उसी को ही रहने दें। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आप यहाँ पर ये जो मैंने अभी आपको दिखाया हुआ है, यहाँ पर मैंने जो ये फोल्डर का जो इमेज लगाया हुआ है, अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो सिंपली दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर इस कोड में आपको यहाँ पर जो है इमेज एक दिखाई देगा, यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये इमेज का जो है यूआरएल लगा हुआ है। ये यूआरएल आपको यहाँ से लेकर के और यहाँ तक, यहाँ तक आपको मिल जाएगा। ये देख सकते हैं डॉट पीएनजी, यहाँ पर ये डॉट पीएनजी तक आपको डिलीट कर देना है यूआरएल, और दूसरा यूआरएल ला करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है, जो भी आप अपने जो है वेबसाइट में जो है शो कराना चाहते हैं अपने फोल्डर के आइकन में। तो और दोस्तों जो मैंने आपको एरो का जो आइकन दिखाया है, जो जी I F लगा हुआ है, वो यहाँ पर सेकेंड वाला इमेज जो ये शो कर रहा है, ये जी I F है। तो आप इसे भी चेंज कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार, आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको कभी कभी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम ये आ सकती है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने एक दूसरी वेबसाइट जिसका मैं ट्यूटोरियल ऑलरेडी बना रहा था, इसमें देखिए मैंने यहाँ पर ऐड किया है वही वाला कोड। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो सीएसएस है ये सही से नहीं दिखाई दे रहा है, यहाँ पर इसकी जो, जो हाइट है वो ज़्यादा कुछ दिखाई दे रही। तो इससे दोस्तों आप कैसे मैनेज कर सकते हैं, आप जो है आप मेरा जो सीएसएस है आप अपने वेबसाइट में इंपोर्ट कर सकते हैं, जो कि दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। ये सीएसएस बहुत ही अच्छा है, बाद में आप चाहें तो इसे मॉडिफाई भी कर सकते हैं, पर ये सीएसएस आप चाहें तो मेरी वेबसाइट का जो है इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम है तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने बताया कि कैसे आप किसी दूसरे का सीएसएस कॉपी कर सकते हैं। और अगर आप कॉपी नहीं कर सकते हैं तो मैं, मैंने जो अपने वेबसाइट का लिंक आपको दिया है डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको मिल जाएगा P K code dot wapzim dot com. उस वेबसाइट से आप बहुत सारे सी एस एस कॉपी करके अपनी वेबसाइट में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब चलिए यहाँ पर मैं और भी दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखिए जिस फोल्डर में जितने सॉन्ग्स होंगे उतने यहाँ पर शो करेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको मैनुअली यहाँ पर जो है टाइप करना पड़ेगा, ऐसा नहीं। देखिए इस फोल्डर में केवल एक सॉन्ग्स है तो यहाँ पर एक यहाँ पर शो कर रहा है। अब चलिए मैं उस कोड को एक दूसरी वेबसाइट पर यहाँ पर मैं ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मैंने बैक कर लिया। अब ये वाली जो वेबसाइट है मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ फोल्डर बने हुए हैं। मैंने ये एक सॉन्ग्स यहाँ पर अपलोड किया है। अब दोस्तों आपको इस कोड को यूज करने के लिए सिंपली ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक करके एक H T M L tag code ले लेना है और गो कर देना है। अब चलिए दोस्तों मैं उस कोड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस कोड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं दे रहा हूँ, इसका लिंक आप ऊपर देख सकते हैं, हाईलाइट हो रहा है वीडियो में। यहाँ पर इस जो है वेबसाइट का नाम आपको ये पूरा अपने क्रोम ब्राउजर के सर्च में टाइप कर देना है और फिर स्लैश लगा के जो आपको फोर अंक दिखाई दे रहे हैं कैपिटल लेटर्स में आई और स्मॉल लेटर्स में आपको आर टाइप करना है और फिर दोस्तों आपको कैपिटल लेटर्स में ई टाइप करना है और फिर नाइन टाइप करके और सर्च कर लेना है। फिर दोस्तों आप यहाँ से इस कोड को इस लिंक, लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं इजीली। और दोस्तों अगर आप चाहें तो P K code dot Wapkiz dot com website से आप इस कोड को इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इस कोड को यहाँ से कॉपी कर लिया है, आपने देखा है। तो अब मैं यहाँ पर इस बॉक्स में पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद सिंपली आपको इसे ओके कर देना है। और सॉरी दोस्तों, आपको इसका जो है पोजीशन सेट कर लेना है इस कोड का कि आपको कहाँ पर रखना है। दोस्तों इसे आपको कैटेगरी के नीचे रखना है तो आपको सिलेक्ट कर लेना है, इसके बाद ओके करना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कोड कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। और यहाँ पर दोस्तों आप मैनुअल यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर जितने भी सॉन्ग्स आपके फोल्डर में होंगे वो सभी यहाँ पर शो करेंगे। अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर PkHindiGyanBook फोल्डर में केवल एक ही सॉन्ग्स है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं एक सॉन्ग्स यहाँ पर जो है अपलोड है, तो वो यहाँ पर शो कर रहा है। और दोस्तों जितनी बार आप इसे रिफ्रेश करेंगे तो ये जो फोल्डर का नाम है इसका कलर चेंज होता रहेगा। देख सकते हैं जितनी बार मैं रिफ्रेश करता हूं यहाँ पर तो इसका कलर चेंज होता रहता है। ये सभी फोल्डर का कलर चेंज होता रहता है जिस तरह से लेटेस्ट अपडेट कोड का कलर चेंज होता है। तो दोस्तों अगर आपको ये कोड पसंद आए तो आप डाउनलोड कर लीजिए P K code dot Wapkiz dot com website से, या फिर जो कि मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया है उस लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा।
और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो PkHindiGyanBook चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, जल्द ही हाजिर होंगे इसी तरह की इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।